शुरुवात करते हैं जम्मु कश्मीर की 90 सीटों के चुनाव के नतीजे आज घोशत किये जाएंगे सुबह 8 बज़े से काउंटिंग की शुरुवात होगी और पहला रुजहान आएका सभी प्रमोख सियासी दलों की निगाहे नतीजों पर टिकी हुई है जी मीडिया पर सबसे तेज और विश्वस्निय नतीजे हम आप तक पहुँचाएंगे जम्मु कश्मीर में 10 साल पहले आखरी विधान सभा चुनाव हुए थे और उस वक्त ये राज्य हुआ करता था 37 सीटे जम्मु 46 कश्मीर घाटी और 4 सीटे लद्दाक शेतर में थी तब जम्मु कश्मीर में 65 फिसीदी मतदान हुआ था तब महबूबा मुफ्ती ने बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाई थी आज हालात बदल चुके हैं राज्य में आर्टिकल 370 हटने के बाद ये पहला चुनाव है जिसके आज नतीज आएंगे आठ बज़े से काउंटिंग की शुरुआत होगी और 10 साल बाद ये मौका है जब विधानसवा चुनाव हुआ था और आज शाम तक नतीजे भी आजाएंगे जमुकश्मीर में 10 साल बाद हुए विधानसवा चुनाव के नतीजे आज आने वाले हैं इसे लेकर मत्दाताओं और राजनितिक दलों में जोश भी है आशंका है कि एक अक्टूबर को 90 विधानसवा सीटू पर आखरी चुनाण का मत्दान पूरा हुआ था जबकि इससे पहले 18 सितंबर को पहले चेनण और 25 सितंबर को दूसरे चेनण का मत्दान हुआ था ये चुनाव इसलिए भी खास है क्योंकि अनुछे 73 हटने के बाद जमुकश्मीर में पहली बार विधानसवा चुना हुए है अनुछे 73 हटने के बाद से जमुकश्मीर के राजनितिक हालात में बड़े बदलाओ देखे गए है और अब आज आने वाले चुनाव के नतीजे इस ने राजनितिक दौर की रिशा तैक करने में हम भूमिका निभाएंगे केंदर शासित प्रदेश बनने के बाद हुए पहले विधानसवा चुनाव में कुल 873 उमिदवारों ने किस्मत आजमाई आज जनता के फैसले का परिणाम आ जाएगा शिरनगर में आठ विधानसवा सीटों के लिए मतगरना केंदर शेरिक कश्मीर इंटरनेशनल कन्वेंशन शेंटर में बनाया गया है 19 जिलों की बाकी 82 सीटों के लिए सम्मंधित जिला मुख्यालों में मतगरना होगी इस थापिक कश्मीरी पंडितों के मतों की गिनिती जम्मू, उधंपूर और दिल्ली में होगी जहां मतगरना केंदर बनाये गए है चुनाय आयोक के मताविक मतदान के दोरान मतदाताओं की अच्छी खासी भागेदारी देखी गई है जैनता ने भारी संख्या में अपने मताधिकार का इस्तमाल किया है जो ये सावित करता है कि वे इस चुनाओ को लेकर कितने जोश में है जम्मू कश्मीर में दोनों ही शित्रों मतदाताओं ने बड़ी संख्या मतदान किया है और अब सभी की नजरे आज की गिंती पर है राइनितिक जानकारों का मानना है कि ये चुनाओ ना केवल जम्मू कश्मीर की राइनिति के लिए एहम है बलकि राश्ति इस्तर पर भी इसका प्रफाव पढ़ना तै है सभी प्रमकराइनितिक दव और उनके उमिद्वारों की किस्मत का फैसला आज हो जाएगा